भारत ये होकी के लिए एक और प्राउड मोमेंट आया है स्वणिम सफलता हासिल की है भारत की टीम ने और वो भी पाकिस्तान को पराजित करके जी हाँ भारत ने जूनियर एशिया कप के फाइनल में चिरप्रतिद्वन्दवी पाकिस्तान को करारी शिकस्त दी है और जूनियर एशिया कप का खिताब अपने नाम कर लिया है बड़ी जीत है और क्यों बड़ी जीत है आज बताऊंगा साथ ही बताऊंगा फाइनल मैच की कहानी की भारत ने पाकिस्तान को कैसे किया पराजित साथ ही इस पूरे जुनियर एशिया कप में भारत का प्रदर्शन कैसा रहा ये भी बताऊंगा लेकिन पहले बता दू कि आप देख रहें न्यूस बाइसकोप और मैं हूरा के इश्रंजन भारत के जैन नेक्स्त ने कमाल का प्रदर्शन किया है हाकी के जैन नेक्स्त ने जुनियर एशिया कप में शांदार प्रदर्शन करते हुए एशिया कप की टाइटल जीत ली है भारत में पूरे एशिया कप के दौरान जो ये जुनियर एशिया कप हुआ ओमान में उसमें शांदार प्रतरशन किया है और 48 गोल जो है भारतिय टीम ने विपक्षी टीमों पर दागे हैं तो किस किस को कितने गोल मारे हैं ये भी बताऊंगा लेकिन पहले फाइनल मैच की बात कर लेते हैं भारत और पाकिस्तान के बीच फाइनल मुकाबला था उमान में था बड़ी संख्या में लोग आये थे शायद खिलाडियों के लिए पहला अनुभाव रहा होगा कि इतनी बड़ी संख्या के सामने जो है वो मुकाबला खेलना लेकिन भारत ने अच्छी शुरुआत की और शुरू से ही आकर्मन की जड़ी लगा दी कुछ पेनल्टी कॉर्नर भारत ने जरूर मिस किये लेकिन तेरहवे मिनट में अराईजीत सिंग हुंडल का शॉट जब डिफलेक्ट होकर लोट रहा था तो अंगद बीर सिंग ने मौका ताड़ा और सीधे गोल डाल दिया और भारत को एक शुन्नी की ब दो शुन्य की अगरता दिला दी हाफ टाइम दो शुन्य पर ही हुआ भारत दो गोलों से आगे था लेकिन 37 मिनट में पाकिस्तान ने गोल करके जो भारत की जीत का अंतर था उसे कम कर दिया और भारत जो है दो एक से लीड कर रहा था बाद में पाकिस्तान ने कुछ शिशों के बाद भी जो है वो अपन गोल जो है उतार नहीं सकी भारतिय टीम ने भी कुछ आक्रमन किये उन्हें भी कुछ पेनल्टी कॉर्णर मिला लेकिन जब फाइनल हूटर वजा तो जो भारत जो है वो दो एक से आगे था जो ये बता रहा था कि भारत ने जूनियर एश कप का खिताब चौती बार जीत लिया है आपको बता दूं कि आठ साल बाद ये टूर्नामेंट हो रहा था जूनियर एशिया कप और इसकी प्रतीक्षा सभी को थी आखरी बार 2015 में ये जूनियर एशिया कप खेला गया था और अब जाके 2023 में हुआ और जिसमें भारतिय टी को निश्चे तोर पर जो है एक टानिक मिला होगा क्योंकि अब आगे जो है जूनियर वर्ल्ड कप भी होना है मलेशिया में तो उसे देखते हुए ये बड़ी जीत है और अगर इस टूर्नामेंट की हम बात करें तो भारत के जो जूनियर खिलाडी है जो जिनरेशन नेक्स हैं उन्होंने कमाल का प्रदर्शन किया है और अगर हम बात करें तो उत्तम सिंग के नित्रित्व में भारत की जूनियर होके टीम ने उत्तम प्रदर्शन किया है ये हम कह सकते हैं उत्तम सिंग जो है वो फाइनल के मैन अब दा मैच भी बने कप्तान थे टीम के और उन्हों अराई जीत सिंग है, ब्रिलेंट टैलेंट आप कह सकते हैं, तो कुछ खिलाडी जो इस टीम में थे, जुनियर टीम में, वो निश्चित तोर पर भारत की सीनियर टीम की नीली जर्सी पहनेंगे, इस से कोई इंकार नहीं कर सकता, जहां तक जुनियर एशा कप में भारतिय टी इनी ताइपे को 18 गोलों से पराजित किया था, इसके बाद भारतिय टीम जापान से 3-1 से जीती, लेकिन फिर थाइलैंड को भारत ने 17 गोलों की करारी शिकस्त दी, इसके बाद पाकिस्तान के साथ जो उसका मुकाबला हुआ था, ग्रूप अस्तर पर वो एक-एक की पाकिस्तान को 2-1 से हराया और जुनियर एशिया कप का ताज हासिल कर लिया, जो भारत की जुनियर एशिया कप की टीम थी, उसके प्रदर्शन से मिश्चेत तोर पर यूरोप के दोरे पर गई भारत की सीनियर टीम को भी होसला मिलेगा, आप क्या सकते हैं, उनके लिए भी ये जीत, टानिक का काम कर सकती है, भारतिय होकी टीम को हम धेरो शुब कामनाई देते हैं, होकी इंडिया ने भी खिलाडियों के लिए नकदे नाम की घोशना की है, हर खिलाडी को 2-2 लाक रुपए मिलेंगे, सपोर्ट स्टाप को 1-1 लाक मिलेगा, तो ये एक शुब संके होकी में जो है, वो पैसा इन्वाल्व हो रहा है, और इससे निश्चेत तोर पर खिलाडियों का भला होगा, और खिलाडी जो है, और जी जान लगा कर खेलेंगे, तो भारतिय होकी टीम को हमारी धेरो शुब कामनाई जुनियर एशिया कप जीतने पर, अभी के लिए इतना इजाज़त दे, नमस्कार